Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम आपका नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो क्या है, जो है flora and fauna. देखिए ऐड कर लो flora and fauna किस जगह का, तो हम क्या पढ़ रहे हैं पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया, हॉट डेजर्ट, जिसमें हम सहारा डेजर्ट को पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हॉट डेजर्ट में सहारा डेजर्ट को पढ़ रहे हैं और सहारा डेजर्ट के हम flora and fauna को देखो। सहारा डेजर्ट तो एक एग्जाम्पल लिया है हमने, मतलब जहां पे वर्ल्ड में जितने भी हॉट डेजर्ट्स हैं तो वहां पे नॉर्मली इस तरह का flora और fauna पाया जाता है, ये पढ़ने वाले हैं हम, ठीक है। तो flora क्या होता है आपको पता है, तो flora में हम vegetation देख लेंगे, पेड़ पौधे, और fauna में हम देख लेंगे वाइल्ड लाइफ, ठीक है। तो जो जानवर आते हैं वो देख लेंगे, ठीक। अब देखो सिंपल सा टॉपिक है, इसमें डिटेल्स ऐसा एज सच कुछ बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन वाला नहीं है, लेकिन मैं आपको फिर भी थोड़े थोड़े कुछ कुछ फैक्टर्स बताते चलूंगा, मजा आएगा समझने में, ठीक। अगर vegetation की बात करें तो यहाँ पे कौन कौन से पेड़ पाए जाते हैं, देखो it includes cactus, date palm and acacia, ठीक है। acacia मतलब क्या है, बबूल जो होता है ना, तो वो बबूल पाया जाता है यहाँ पे। अब देखो क्या है, तो ये acacia बबूल का पेड़ देखा है आपने, इसमें गम लगता है, गम खाते हैं गर्मियों में, गांव पे जाते हैं अगर तो मिलता है। फिर क्या होता है पाम ट्री, तो ये आपको पता है date palms जो होते हैं, खजूर, क्लियर। वो इस तरह का vegetation यहाँ पे देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है, देखो ये ऐसा vegetation है जो क्या होता है, जो कम पानी में भी ग्रो हो जाता है। आप बबूल का पेड़ देखोगे तो ऐसा नहीं कि उसमें बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा फल लग रहे हैं, ठीक है, पत्तियां भी बहुत छोटी छोटी होती है, ठीक, और उसके बाद में date palms भी होते हैं। तो ये इस तरह से एडेप्टेबल है ये, ये जो प्लांट्स हैं, जो क्या होते हैं कि बहुत कम पानी की रिक्वायरमेंट में ज्यादा सॉइल, ऐसा नखरे भी नहीं करते कि सॉइल भी फर्टाइल चाहिए, वो ग्रो हो जाते हैं डेजर्ट वाले एरियाज में, ठीक है। तो डेजर्ट एरिया में क्योंकि सूटेबल रहते हैं ये, तो वहां पे वो ग्रो होते हैं और इस तरह का vegetation देखने को मिलता है। फिर क्या होता है, अब डेजर्ट में देखो क्या होता है, डूबते को तिनके के सहारे वाली जो कहानी सुनी है आपने, तो वही चीज यहाँ पे है कि डेजर्ट में क्या होता है, in some places there are oasis, ठीक है। oasis क्या होते हैं बताता हूं, तो green islands with date palm surrounding, ठीक है। अब क्या होता है, ये, ये एरिया देखो आप, अब पता नहीं फोटो में आपको कितना क्लियर दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे क्या है ग्रीन प्लांट्स देखने को मिल रहे हैं। तो ग्रीन प्लांट्स में ऐसा नहीं मैंगो वेंगो लगे हैं यहाँ पे, डेट पाम ही रहते हैं अधिकतर, ठीक है। ये जो ग्रीन प्लांट्स रहते हैं तो इसमें डेट पाम रहते हैं, और डेट पाम के बीचों बीच में क्या रहता है, आइलैंड टाइप से कोई पानी वानी की जगह रहती है, या फिर बीच में जैसे पानी का एक सोर्स हो जाता है और आजू बाजू क्या होता है, रेगिस्तान होता है। तो ये oasis क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, यहीं पे फिर सेटलमेंट होने लगते हैं, तो लोग रहना यहीं पे चालू करते हैं आजू बाजू। ये पानी कहाँ से आ जाता है अब आप सोचोगे, तो देखो क्या होता है कि स्लोप के चलते क्या होता है कि जो डेजर्ट एरिया रहता है, तो स्लोप के चलते पानी नीचे सीप करते करते कहीं पे एक डिप्रेशन जो रहता है, गड्ढा जो रहता है, तो वहां पे क्या होता है, पानी का सोर्स डेवलप हो जाता है और वहां पानी आने लगता है। बीच में कोई आइलैंड भी हो जाता है, ठीक है। अब ये आइलैंड है तो इसके चारों ओर क्या रहेंगे, पेड़ पौधे रहेंगे। इस तरह का vegetation कहीं कहीं देखने को मिलता है डेजर्ट में, हॉट डेजर्ट में यूजुअली बात करें हम, ठीक है। तो हॉट डेजर्ट में ये vegetation देखने को मिलेगा, इन्हें oasis कहा जाता है। आ गया समझ में? तो ये तो हो गया vegetation वाला पार्ट, क्लियर। vegetation ये पाया जाता है। अब वाइल्ड लाइफ की अगर बात करें हम, तो वाइल्ड लाइफ कैसी होती है, हॉट डेजर्ट की बात कर रहे हैं। देखो मैं एक बार फिर क्लियर कर देता हूं कि दो डेजर्ट पढ़ेंगे हम, अभी हॉट डेजर्ट पढ़ रहे हैं। हॉट डेजर्ट में हम रेफरेंस के लिए क्या पढ़ रहे हैं, सहारा डेजर्ट, तो सहारा डेजर्ट का तो मैंने आपको बता दिया सारा सब कुछ। अब ये जो मैं चीजें बता रहा हूं आपकी कि ये वेजिटेशन, ये वाइल्ड लाइफ, तो ये इन जनरल आप अप्लाई कर सकते हो किसी भी दूसरे हॉट डेजर्ट में। जैसे हमारे यहाँ भी थार है, ठीक है, थार हॉट डेजर्ट है, अटाकामा डेजर्ट है अफ्रीका में एक, क्लियर है। तो हॉट डेजर्ट में आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हो कि यहाँ इस तरह का वेजिटेशन मिलेगा, ये ये पेड़ मिलेंगे। अब वाइल्ड लाइफ में देखो क्या है, तो वाइल्ड लाइफ में Camels मिलने वाले हैं यहाँ पे, ऊंट, ठीक है। ऊंट क्या है, तो यहाँ पे शिप ऑफ द डेजर्ट भी कहा जाता है इसे, मतलब ये क्या है, रेगिस्तान का जहाज होता है, क्योंकि रेगिस्तान में दिखती बात है कि आप घोड़े दौड़ाओगे तो आपके घोड़े वहीं पे बैठ जाएंगे, वो आपके पूरा, आपका पूरा पानी भी पी जाएंगे और चलेंगे भी नहीं, किसी भी, किसी काम के नहीं रहेंगे। आप हाथी घोड़े कुछ भी ले आओ, रेगिस्तान में सब फेल है। रेगिस्तान में क्या सक्सेसफुल है, तो ऊंट, कैमल, ठीक है। तो Camels जो होते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, इसीलिए उन्हें शिप ऑफ द डेजर्ट कहा जाता है, रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है, क्योंकि क्या करते हैं वो पानी, कम पानी में बहुत ज्यादा काम कर देते हैं। ऐसा नहीं है पानी पीते नहीं है, पानी पीते हैं तो ऐसा पीते हैं एकदम वाटर पंप की तरह, लेकिन फिर भी क्या करते हैं, कम पानी में आपका बहुत सारा काम कर देते हैं। ये जो हम पर देख रहे हो आप उसका, उसमें पानी स्टोर कर लेते हैं, छोटी क्लासेस में पढ़ा है आपने और, ठीक है। तो कैमल, hyenas, ठीक है, तो लगड़बग्गे जो होते हैं वो, उसके बाद में jackals, तो, अ, लोमड़ी वगैरह, foxes, स्कॉर्पियन, ठीक है, तो बिच्छू, ये बिच्छू, ठीक है। अब ये सारे जानवर आप जो देख रहे हो ना, रेप्टाइल्स है, रेंगने वाले जानवर हैं। तो अब आप बोलोगे इनको गर्मी नहीं लगती, रेंगते हैं रेत पे। क्या होता है, ये अधिकतर रेत के अंदर रहते हैं, कहीं छांव में छुप के बैठे रहते हैं, और ये, अ, रात में निकलते हैं फिर बाहर सब। तो रात में रेगिस्तान बड़ा खतरनाक हो जाता है, टेम्परेचर गिर रहा है, आप, अ, आप सोच सकते हो कि अब जमीन पे तो बड़ी, अब जमीन ठंडी हो गई है, रह सकते हैं हम यहाँ पे, लेकिन रात में रेगिस्तान में जमीन में सबसे बड़ी दिक्कत यही रहती है कि रेप्टाइल्स सारे बाहर निकल आते हैं। तो, अ, scorpions, ठीक है, and many variety of snakes, snakes भी 777 प्रकार के यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं आपको। अगली चीज क्या है, एंड lizards, ठीक है, तो ये lizards देखो क्या वो मतलब एक तरह से परफॉर्मेंस दे रहा है अपनी, ठीक है, तो जी I F ये मिल गया। अच्छा, तो lizards वगैरह तरह तरह के अलग अलग lizards यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती है। अ, इस मतलब अगर बात की जाए हॉट डेजर्ट में flora and fauna की, तो आपको तरह तरह के रेप्टाइल्स देखने को मिल सकते हैं। Are the prominent animal species living there. ये सारी चीजें मैंने आपको इस वीडियो लेक्चर में बतानी थी। सिंपल सा टॉपिक है, क्रिस्प में था, ठीक है। ये आपको फैक्ट्स ध्यान रखना है, वन मार्क्स में पूछे जा सकते हैं ऐसे कि, अ, name some plants found in hot desert, name some animals found in hot desert, लिख दोगे आप आसानी से, क्लियर है। अब ये वाला टॉपिक जो आपकी बुक था ये भी कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में क्या करेंगे, नेक्स्ट टॉपिक जो है उसे हम डिस्कस करेंगे। फाइन, अ, किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. एक इंपॉर्टेंट चीज आप सुनते जाओ, क्या कि क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक पूरी पढ़ाई करोगे ना, ट्वेल्थ तक किसी का ऐसा प्लान तो नहीं बस सेवंथ में अभी है तो अब और नाइन टेंथ तक पढ़ लेते हैं, फिर बैठेंगे घर पे, पढ़ना जरूर, क्लियर। तो अब क्या है कि आप पढ़ोगे कहां से, तो स्कूल तो जा ही रहे हो, लेकिन आपको अगर जैसे घर बैठ के अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, खुद से पढ़ना चाहते हो, तो Magnet Brains आपकी मदद के लिए तत्पर है, क्लियर है। तो हमारे पास में क्या है कि सारे वीडियो लेक्चर्स हैं, सभी सब्जेक्ट्स हैं, सभी चैप्टर्स हैं, चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, ऐसा है जैसे आपको स्कूल में पढ़ा है ठीक वैसा। मजेदार चीज क्या है पता है, मजेदार चीज ये कि हम पैसा नहीं ले रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है ये वीडियो लेक्चर्स YouTube पे, देख सकते हो, अपनी आ, मतलब जो हमारी अपनी एक ही बात है, वेबसाइट है magnetbrains.com, वहां पे जाके देख सकते हो। आपको करना क्या है, बस हमारी जो फैमिली है इसको और बड़ा बनाना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताओ Magnet Brains के बारे में। क्लियर है? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.